अध्याय अठारह, Vakya-Vichar, सिंटैक्स। पढ़िए और समझिए। उदाहरण, मोहन प्रातः काल टहलने जाता है। उपर्युक्त वाक्य में वक्ता या लेखक का पूरा आशय स्पष्ट हो रहा है कि मोहन प्रातः काल कहाँ जाता है या क्या करता है। अतः यह वाक्य पूरा है। परंतु यदि हम केवल इतना ही कहें कि मोहन प्रातः काल तो इस वाक्य से कोई भी आशय स्पष्ट नहीं हो पाता, क्योंकि यह वाक्य अधूरा है और इसमें यह जानने की जिज्ञासा रहती है कि मोहन प्रातः काल क्या करता है। स्पष्ट है कि वाक्य सार्थक शब्द समूह का वह व्यवस्थित क्रम है, जिसके द्वारा विचारों एवं भावों को व्यक्त किया जाता है। यह भाषा व्यवहार की लघुतम इकाई होता है। हम अपने मन के विचार वाक्यों के माध्यम से ही प्रकट करते हैं। वाक्य में वक्ता या लेखक का पूरा भाव प्रकट होना अत्यंत आवश्यक है। किसी भी बात को समझने के लिए वाक्य का पूरा होना भी आवश्यक है। अधूरे वाक्यों से कोई आशय स्पष्ट नहीं हो पाता। इस प्रकार हम कह सकते हैं, जिस व्यवस्थित तथा सार्थक शब्द समूह से विचार अथवा भावों की पूर्ण अभिव्यक्ति होती है, उसे वाक्य कहते हैं। वाक्य भाषा की पूर्ण इकाई होता है। वाक्य के तत्व एलिमेंट्स ऑफ़ सेंटेंस शब्दों या पदों के किसी भी समूह को वाक्य नहीं कहा जा सकता। कोई शब्द समूह तभी वाक्य बन पाता है जब उसमें निम्नलिखित तत्वों का समावेश होता है। एक, पदक्रम। दो, अन्विति। तीन, आकांक्षा। चार, योग्यता। पाँच, निकटता। एक, पदक्रम। वाक्य में पदक्रम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उदाहरण के लिए, गरिमा ने मीना को मारा। वाक्य में कर्ता गरिमा पहले आया है, फिर वाक्य का कर्म मीना और अंत में क्रिया मारा आया है। पदों के इसी निश्चित क्रम को पदक्रम कहते हैं। पदक्रम से संबंधित निम्नलिखित बातों को समझना आवश्यक है। पदक्रम सभी भाषाओं में प्रायः एक जैसा नहीं होता। हिंदी में जैसे कर्ता, जमा कर्म, जमा क्रिया का पदक्रम है तो अंग्रेज़ी भाषा में कर्ता, जमा क्रिया, जमा कर्म का पदक्रम होता है। वाक्यों में पदों का क्रम बदल देने से कई बार अर्थ या तो स्पष्ट नहीं हो पाता या बदल जाता है। कुछ वाक्य ऐसे भी होते हैं जिनके पदक्रम में थोड़ा सा हेर फेर करने पर भी मंतव्य स्पष्ट हो जाता है। जैसे, क, यहाँ से चले जाओ। ख, चले जाओ यहाँ से। प्रश्नवाचक वाक्यों में प्रायः कर्ता से पहले क्या का प्रयोग होता है? जैसे, क्या विकास प्रतिदिन व्यायाम करता है?
वाक्य में संज्ञा और क्रिया से पहले विस्तारक शब्द, विशेषण, पूरक, क्रिया विशेषण आदि लगाए जाते हैं, जैसे परिश्रमी और ईमानदार व्यक्ति ही जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। जिन वाक्यों में दो कर्म होते हैं, उनमें पहले गौण कर्म, संप्रदान और बाद में मुख्य कर्म प्रयुक्त होता है, जैसे विनीत ने शेखर को गौण कर्म, अपनी साइकिल, मुख्य कर्म बेच दी। संबोधन तथा विस्मयादि बोधक पद वाक्य से पहले प्रयुक्त होते हैं, जैसे वाह, क्या सुंदर दृश्य है। दो, अन्विति। वाक्य में पदों की परस्पर संगति को अन्विति कहते हैं। इसमें वाक्य के किसी एक पद, संज्ञा, सर्वनाम आदि के लिंग, वचन या पुरुष के अनुसार दूसरे पद, विशेषण, क्रिया के रूप में परिवर्तन होता है, जैसे क, कैलाश हलवा खाता है, कैलाश ने हलवा खाया। ख, नीरा खीर खाती है, नीरा ने खीर खाई। हिंदी में दो तरह की अन्विति होती है। क, संज्ञा और क्रिया के बीच अन्विति। संज्ञा और क्रिया के बीच अन्विति इस प्रकार होती है। परसर्ग रहित कर्ता के साथ क्रिया की अन्विति कर्ता के लिंग, वचन, पुरुष के अनुसार होती है, जैसे क, मीना खाती है, ख, लड़कियाँ खाती हैं। यदि कर्ता परसर्ग सहित हो और कर्म परसर्ग रहित हो तो क्रिया की अन्विति कर्म के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार होती है, जैसे क, मीना ने जलेबियाँ खाईं, ख, मीना ने आम खाए। यदि कर्ता और कर्म दोनों परसर्ग सहित हों तो क्रिया की अन्विति इनमें से किसी के साथ नहीं होगी, बल्कि क्रिया सदैव पुल्लिंग एक वचन में होगी, जैसे क, राम ने रावण को मारा, ख, गिन्नी ने कुत्ते को भगा दिया, ख, विशेषण और विशेष्य के बीच अन्विति। विशेषण और विशेष्य के बीच अन्विति इस प्रकार होती है। आकारांत विशेषणों के रूप विशेष्य संज्ञा के अनुसार बदलते हैं, जैसे क, बड़ा लड़का, बड़े लड़के, ख, छोटी लड़की, छोटी लड़कियाँ, ग, ऊँचा पहाड़, ऊँचे पहाड़। अकारांत विशेषणों में कोई परिवर्तन नहीं होता, जैसे क, सुंदर लड़का, ख, सुंदर लड़की, ग, सुंदर लड़के। यदि विशेषण के एक से अधिक विशेष्य हों और उनके लिंग अलग अलग हों तो सामान्यतः अपने सबसे निकट वाले विशेष्य के लिंग वचन के अनुसार विशेषण की अन्विति होती है, जैसे क, अच्छे लड़के और लड़कियाँ, ख, टूटी खिड़की और दरवाज़ा। तीन, आकांक्षा। आकांक्षा का अर्थ होता है इच्छा या लालसा। वाक्य अनेक पदों के मेल से बनता है। इन सभी पदों को जानकर ही वक्ता के मंतव्य को समझा जा सकता है। वाक्य के सभी पदों को जानने की लालसा ही आकांक्षा कहलाती है। यदि कोई वक्ता निर्मल कहकर चुप हो जाए तो श्रोता उसके मंतव्य को समझ नहीं पाता। उसका मंतव्य समझने के लिए उसके मन में आगे के पदों को जानने की आकांक्षा उत्पन्न होती है कि आगे कौन से पद आने वाले हैं। इस आकांक्षा के शांत होने पर ही उसे वक्ता की बात मंतव्य स्पष्ट होती है। जैसे, क, निर्मल, जल ही उपयोगी होता है। इन तीनों पदों के जानने पर ही श्रोता को यह बात स्पष्ट होती है कि निर्मल जल ही उपयोगी होता है। चार, योग्यता। वाक्य में प्रयुक्त पदों में वक्ता के निहित अर्थ को व्यक्त करने की क्षमता ही योग्यता कहलाती है। जैसे, क, घोड़ा हरे रंग के तिनके खाता है। ख, घोड़ा भोजन खाता है। इन दोनों वाक्यों में योग्यता का अभाव है, क्योंकि इनके पदों में निहित अर्थ को व्यक्त करने की योग्यता नहीं है। यदि इन वाक्यों में हरे रंग के तिनके और भोजन के स्थान पर घास योग्य संगत पद का प्रयोग किया जाए तो वाक्य बनता है, घोड़ा घास खाता है। अब वक्ता का आशय स्पष्ट हो गया है। पाँच, निकटता। वाक्य के लिए यह आवश्यक है कि उसमें प्रयुक्त होने वाले पदों में निकटता हो, जैसे दिनेश, बाज़ार, जा रहा है। उपर्युक्त पदों में निकटता नहीं है, अतः हम इन्हें वाक्य नहीं कह सकते, क्योंकि दिनेश कहने के बहुत देर बाद बाज़ार और उसके भी थोड़ी देर बाद जा रहा है कहा जाए तो उससे वक्ता का आशय स्पष्ट नहीं होता। वक्ता का आशय स्पष्ट होने के लिए इन पदों में निकटता होना आवश्यक है, तभी ये वाक्य कहलाते हैं, जैसे दिनेश बाज़ार जा रहा है। वाक्य के अंग पार्ट्स ऑफ़ सेंटेंस वाक्य के मुख्यतः निम्नलिखित दो अंग होते हैं। एक, उद्देश्य। वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है, उसे उद्देश्य कहते हैं। दो, विधेय। उद्देश्य के संबंध में जो कुछ भी कहा जाता है, वह विधेय कहलाता है। जैसे, पक्षी उड़ते हैं, हम दौड़ते हैं। उपर्युक्त वाक्यों में दिए गए उद्देश्य तथा विधेय दोनों का संबंध निम्नलिखित तालिका से स्पष्ट हो जाता है। उद्देश्य, विधेय, पक्षी उड़ते हैं, हम दौड़ते हैं। उद्देश्य और विधेय के विस्तारक। उद्देश्य तथा विधेय दोनों का विस्तार किया जा सकता है। उद्देश्य के विस्तारक। उद्देश्य कर्ता के अर्थ में विशेषता प्रकट करने के लिए जो अन्य शब्द या वाक्यांश उद्देश्य के साथ जोड़े जाते हैं, उन्हें उद्देश्य का विस्तारक कहते हैं। जैसे, एक, सुंदर पक्षी आकाश में उड़ रहे थे। दो, कई लड़के सड़क पर दौड़ रहे थे। क्रमांक, उद्देश्य के विस्तारक, उद्देश्य, विधेय। एक, सुंदर पक्षी आकाश में उड़ रहे थे। दो, कई लड़के सड़क पर दौड़ रहे थे। विधेय के विस्तारक। विधेय के अर्थ में विशेषता प्रकट करने के लिए जो शब्द या वाक्यांश जोड़े जाते हैं, उन्हें विधेय का विस्तारक कहते हैं। जैसे, एक, नेहा कहानी की पुस्तक खरीद रही है। दो, मैं इसे पढ़कर ही चलूँगा। क्रमांक, उद्देश्य, विधेय के विस्तारक, विधेय। एक, नेहा कहानी की पुस्तक खरीद रही है। दो, मैं इसे पढ़कर ही चलूँगा। वाक्यों का वर्गीकरण क्लासिफिकेशन ऑफ़ सेंटेंसेस वाक्यों को निम्नलिखित दो आधारों पर वर्गीकृत किया जा सकता है। एक, रचना के आधार पर। रचना के आधार पर वाक्य निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। क, सरल वाक्य। ख, संयुक्त वाक्य। ग, मिश्रित वाक्य। क, सरल वाक्य। वे वाक्य जिनमें कर्ता भले ही एक से अधिक हों, लेकिन उनमें एक ही मुख्य क्रिया होती है, सरल वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, वर्षा हो रही है। दो, बकरी घास खाती है। तीन, सीता और रमा बाज़ार जाती हैं। ख, संयुक्त वाक्य। ऐसे वाक्य जिनमें दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक द्वारा जुड़े रहते हैं, वे संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। इन वाक्यों के बीच में या, किंतु, और, पर आदि शब्द आते हैं। जैसे, एक, हमने परिश्रम तो बहुत किया, किंतु सफलता नहीं मिली। दो, तुम यहीं रहोगे या घर जाओगे? ग, मिश्रित वाक्य। ऐसे वाक्य जिनमें एक स्वतंत्र या मुख्य उपवाक्य अन्य आश्रित उपवाक्यों से व्याधिकरण समुच्चय बोधकों द्वारा जुड़े होते हैं, उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं। जैसे, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि यह पुस्तक मेरी है। इस मिश्रित वाक्य में मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ, प्रधान उपवाक्य, यह पुस्तक मेरी है, आश्रित उपवाक्य।
दो, अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर वाक्य निम्नलिखित आठ प्रकार के होते हैं। क, विधानवाचक वाक्य। वे वाक्य जिनमें क्रिया के सामान्य रूप में होने का बोध होता है, विधानवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, पूजा पुस्तक पढ़ती है। दो, वह मेरी बड़ी बहन है। ख, निषेधवाचक वाक्य। वे वाक्य जिनमें किसी कार्य या बात के होने का निषेध होता है, निषेधवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, उसने खाना नहीं खाया है। दो, रोहन ने यह पुस्तक नहीं पढ़ी है। ग, प्रश्नवाचक वाक्य। वे वाक्य जिनमें प्रश्न पूछने का भाव प्रकट होता है, प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, तुम वहाँ क्यों जा रहे हो? दो, क्या मनु देहरादून जा रहा है? घ, आज्ञावाचक वाक्य। वे वाक्य जिनमें आज्ञा, अनुमति, उपदेश, प्रार्थना आदि का भाव प्रकट होता है, आज्ञा सूचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, अब तुम खाना खा सकते हो। दो, तुम अपने घर जाओ। अंग, इच्छावाचक वाक्य। वे वाक्य जिनमें इच्छा, आशीर्वाद या शुभकामना आदि मन के भाव प्रकट होते हैं, इच्छावाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, ईश्वर करे तुम महान बनो। दो, आपकी यात्रा मंगलमय हो। च, संदेहवाचक वाक्य। वे वाक्य जिनके द्वारा किसी कार्य के पूर्ण होने में संदेह प्रकट होता है, संदेहवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, आज शायद वर्षा होगी। दो, संभवतः आज वह आ जाएगा। छ, संकेतवाचक वाक्य। वे वाक्य जिनमें एक क्रिया दूसरी क्रिया पर आश्रित होने का संकेत करती है, संकेतवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, यदि अब वर्षा हो जाती तो फ़सल अच्छी होती। दो, यदि मैं लखनऊ गया तो तुम्हारे लिए कुर्ता ले आऊँगा। ज, विस्मयवाचक वाक्य। वे वाक्य जिनके द्वारा हर्ष, भय, घृणा, विस्मय आदि के भाव प्रकट होते हैं, विस्मयवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, एक, वाह, आज कितना सुहावना मौसम है। दो, हाय, मेरी बिल्ली मर गई। वाक्य रूपांतरण कन्वर्जन ऑफ़ सेंटेंस एक प्रकार के वाक्य का दूसरे प्रकार के वाक्य में परिवर्तित करना वाक्य रूपांतरण कहलाता है। अर्थ के आधार पर वाक्यों का रूपांतरण। शिखर क्रिकेट खेलता है। विधानवाचक। शिखर क्रिकेट नहीं खेलता है। निषेधवाचक। क्या शिखर क्रिकेट खेलता है? प्रश्नवाचक। अच्छा शिखर क्रिकेट खेलता है।
विस्मयवाचक। शिखर क्रिकेट खेलो, आज्ञावाचक। शिखर क्रिकेट खेले, इच्छावाचक। यदि शिखर क्रिकेट खेलता तो राष्ट्रीय टीम में होता, संकेतवाचक। शिखर क्रिकेट खेलता होगा, संदेहवाचक। रचना के आधार पर वाक्यों का रूपांतरण, सरल से संयुक्त वाक्य में रूपांतरण, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य। वह पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बना, वह पढ़ा लिखा और बड़ा आदमी बना। सबूत ढूँढने के लिए वह वहीं छिप गया, उसे सबूत ढूँढने थे, इसलिए वह वहीं छिप गया। वह परिश्रमी होने के साथ ईमानदार भी है, वह परिश्रमी ही नहीं वरन ईमानदार भी है। वह घर जाते ही काम में लग गया, वह घर गया और काम में लग गया। सरल से मिश्रित वाक्य में रूपांतरण, सरल वाक्य, मिश्रित वाक्य। मैंने एक सफेद लंबी दाढ़ी वाला आदमी देखा, मैंने एक आदमी देखा जिसकी लंबी सफेद दाढ़ी थी। परिश्रमी लोगों को निराश नहीं होना पड़ता, जो लोग परिश्रमी होते हैं उन्हें निराश नहीं होना पड़ता। प्याला नीचे गिरते ही टूट गया, जैसे ही प्याला नीचे गिरा कि टूट गया। इसी बच्चे को गाय ने सींग मारा था, यह वही बच्चा है जिसे गाय ने सींग मारा था। मिश्रित से सरल वाक्य में रूपांतरण, मिश्रित वाक्य, सरल वाक्य। संतों ने कहा है कि अहिंसा परम धर्म है, संतों के अनुसार अहिंसा परम धर्म है। वह मुझे नहीं पहचान सकी क्योंकि वहां अंधेरा था, अंधेरा होने के कारण वह मुझे पहचान नहीं सकी। तुम उस स्थान पर चले जाओ जहां उनका अड्डा है, तुम उनके अड्डे वाले स्थान पर चले जाओ। जैसे जैसे परीक्षा निकट आती है घबराहट बढ़ जाती है, परीक्षा निकट आने पर घबराहट बढ़ जाती है। संयुक्त से मिश्रित वाक्य में रूपांतरण, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य। रजनी ने खाना पकाया और दफ्तर चली गई। जब रजनी ने खाना पका लिया तब वह दफ्तर चली गई। मीना गाड़ी में चढ़ी और वह चल दी। जैसे ही मीना गाड़ी में चढ़ी वह चल दी। मैंने एक बूढ़ा देखा और वह बहुत बीमार था। मैंने एक बूढ़ा देखा जो बहुत बीमार था। लड़कियों ने खरीदारी की और घर चली गईं। जब लड़कियों ने खरीदारी कर ली तब वे घर चली गईं। आओ दोहराएं। शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य तथा विधेय। वाक्यों को दो आधार पर वर्गीकृत किया जाता है, रचना के आधार पर तथा अर्थ के आधार पर।
रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल, संयुक्त तथा मिश्रित वाक्य। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं, विधानवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, विस्मयवाचक, संकेतवाचक, इच्छावाचक और संदेहवाचक।